हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार है आपके? देखिए, अदानी ग्रुप की मुसीबतें कम नहीं हो रही हैं। gautam adani investment की तलाश में है और वो इन्वेस्टमेंट की तलाश में कई जगह जा रहे हैं, लगातार बात कर रहे हैं। क्या है कहानी, किस तरीके से जानेंगे सब कुछ। तो मैं Mukul Agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोगों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन हिट कर लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे जब भी मैं लाइव आता हूं या वीडियो अपलोड होती है आपको पता चल सकेगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि अदानी पर पहली बार बोले amit shah. देखिए, अभी मैं कुछ भी कहूंगा ना तो आप कहेंगे कांग्रेस वाला हूं, तो पहले ये बता दूं कि मैं खुद एक बीजेपी सपोर्टर हूं, जिससे मामला क्लियर हो जाए। बट फर्क यह है कि मैं आंख बंद करके किसी भी बात पर विश्वास नहीं करता। जो सही है वो सही है, जो गलत है वो गलत है, राइट। ये कहने और मानने में मैं यकीन करता हूं, क्योंकि कोई भी नेता, चाहे बीजेपी हो या कांग्रेस हो, वो मेरे घर को तो चलाएगी नहीं, घर को चलाएंगे हम अपनी मेहनत से। ये हम लोग पता नहीं कौन सी अंधभक्ति में आकर कांग्रेस और बीजेपी करके खुद में भाई भाई लोग झगड़ने लगते हैं, जो कि मुझे लगता है कि हम लोगों को आपस में भाई भाई में झगड़ा नहीं करना चाहिए। बट कोई नहीं, आपका नज़रिया है, आप अपना प्रोस्पेक्ट रख सकते हो, मेरा नज़रिया है, मैं अपना प्रोस्पेक्ट रख सकता हूँ। यहाँ पर अदानी मामले पर विपक्ष फुल एक्शन मोड में है और उस पर जैसे बैक टू बैक रिप्लाई आ रहे हैं सरकार की तरफ से, जैसे फाइनेंस मिनिस्टर का आया, एलआईसी वालों का आया, बैंक का आया, और अब खुद amit shah जी का रिप्लाई आया, वो आश्चर्य क्रिएट करता है। अब आप कहोगे यार आश्चर्य क्यों क्रिएट करता है? देखिए, आप थोड़ी सी हिस्ट्री में जाओ तो देखो, कभी भी इस तरह का कोई मामला होता है ना तो इस तरीके से फटाफट जवाब नहीं आते हैं। कितना भी पूछते रह जाओ कोई जवाब नहीं आते, अगर ऐसा कहा जाए तो। लेकिन उसके बाद भी इस विवाद पर, हिंडनबर्ग और अदानी विवाद पर गृह मंत्री amit shah जी ने पहली बार बयान दिया और उन्होंने मंगलवार यानी आज एएनआई पॉडकास्ट पर दिए इंटरव्यू में साफ कहा कि देखिए, हम कमेंट कर नहीं सकते क्योंकि करना सही नहीं होगा, क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट में है, लेकिन इतना ज़रूर कहेंगे, अब इतना ज़रूर कहेंगे वही अपने आप में काफ़ी हो जाता है कि इसमें बीजेपी के लिए छिपाने की कोई बात नहीं है और ना ही डरने की ज़रूरत है। अब ये एक लाइन अपने आप में काफ़ी हो जाता है कि वो अपने पक्ष को रखने की कोशिश कर रहे हैं। बट देखने वाली बात है कि इतना क्विक क्विक रिप्लाई, आप खुद से सोचिए कि इससे पहले कौन से मामले में आया है। तो देखना है, वक्त बताएगा क्या सही है क्या गलत है। बट मुझे लगता है एज एन इन्वेस्टर हमारी हार्ड अर्न मनी लगी जब होती है मार्केट में तो हमें सच और गलत सब पता होना चाहिए। आपको क्या लगता है? कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है, आप जो कहना चाहते हैं खुल के कह सकते हैं। मैंने अपनी बात <clears throat> जो थी वो साफ-साफ रखी। दूसरी न्यूज़ ये है कि जहां पर सेबी दूसरों की जांच करती है, अब उसकी भी हो सकती है जांच पड़ताल। जी हाँ, कंपनी के शेयर क्या होते हैं, 300 से 3000 पहुंच जाते हैं और सेबी नींद में सोता रहता है। फिर कोई रिपोर्ट आती है और शेयर धमदेबर गिर जाते हैं। फंसता कौन है? सिर्फ और सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर, यानी सिर्फ आप। उसके बाद भी सेबी नींद में रहता है।
अब इस नींद नींद में भैया पैसे तो आपके डूब रहे हैं, आप इधर उधर छटपटाते रह जाते हो, कहराते रह जाते हो, तकलीफ में रहते हो, बट सुनता कौन है? कोई नहीं सुनता है। और ऐसे अनगिनत शेयर रोज कार्यक्रम करके चले जाते हैं। तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को एक कमेटी बनाने को कहा है। ये कमेटी ऐसे सुझाव देगी कि sebi को नींद से जगाया जा सके, या ऐसे सुझाव भी कि जिससे sebi को नींद ही ना आए। तो कुल मिलाकर ये कमेटी सुझाव देगी कि भैया शेयर मार्केट के रेगुलेटरी मैकेनिज्म में फेरबदल की जरूरत है या नहीं है। देखिए, भगवान करे कुछ अच्छा हो जाए, रिटेल इन्वेस्टर की हेल्प हो जाए, क्योंकि एक जो मेरा एक्सपीरियंस है 19 साल का, जब जब कुछ बिग इवेंट हुए, बिग यानी कुछ बुरा हुआ है, तो उस बुरे से एक्सपीरियंस लेते हुए सिस्टम में बदलाव आया है और वो सिस्टम का बदलाव हमेशा अच्छा हुआ है। तो मुझे लगता है कि अदानी ग्रुप के अगेंस्ट जो न्यूज़ आई जिसके कारण रिटेल इन्वेस्टर के पैसे डूबे या डूब रहे हैं, वहां पर कुछ नया बदलाव आए और रिटेल भाइयों के लिए वापस से एक नया और बहुत अच्छा बात हो, ये हम भगवान से प्रार्थना करते हैं। एंड I hope आप भी प्रार्थना करते होंगे, जिससे कि कुछ नई चीज़ ऐसी एंट्री हो कि इस चीज़ पर लगाम लग सके। वीडियो को लाइक तो कर दीजिए दोस्त। अब हम बात करते हैं अदानी इंटरप्राइजेस का धमाका। क्यू थ्री रिजल्ट आ गए हैं। 2022 की अक्टूबर से दिसंबर तिमाही में कंपनी को 820 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ है, जबकि अगर हम 2021 की अक्टूबर से दिसंबर क्वार्टर में जाएं तो 11.63 करोड़ का शुद्ध घाटा हुआ था। अब यहां पर कंपनी ने 2022 की अक्टूबर से दिसंबर क्वार्टर के दौरान ऑपरेशन से होने वाली आमदनी के करीब 42% बढ़ जाने की खबर दी है। ये बहुत अच्छी बात है, बट अगर आप गौर करो तो रिजल्ट के बेस पर स्टॉक में तेजी भी हुई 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 हुई, बट हाई लेवल पर सस्टेन नहीं कर सका, वहां से गिर गया। जबकि अगर मोस्टली क्या होता है, जब तेजी होती है तो एकदम हाई पे ही क्लोज होता है, बट हाई पे क्लोज नहीं हुआ। तो देखना है कितना क्या कर पाता है, किस तरीके से कर पाता है, ये वक्त बताएगा। क्योंकि एक्चुअली यहां पर एक और ट्विस्ट है जो मैंने वीडियो के शुरू में बताया था कि gautam adani investment की तलाश में। अब आपको पता ही है 24 जनवरी से जब से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई है, gautam adani ग्रुप की शेयर में लगातार कमजोरी जारी है। एफपीओ भी अदानी इंटरप्राइजेस का वापस ले लिया गया है और अब अदानी ग्रुप की कंपनियों में इन्वेस्टमेंट के लिए gautam adani, जो मार्केट में न्यूज़ है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि अबू धाबी के इंटरनेशनल होल्डिंग कॉर्पोरेशन के पास पहुंचे हैं। अदानी ग्रुप पिछले हफ्ते से ही अबू धाबी के इंटरनेशनल होल्डिंग कॉर्पोरेशन से मोल भाव में जुटे हुए हैं। मोल भाव यानी मार्केट गिर गया तो अब कोई भी इंसान उस हायर वैल्यूएशन पे तो इन्वेस्ट करना नहीं चाहेगा, लेकिन अदानी जी चाहेंगे कि वो उसको सपना दिखाएं, विजन दिखाएं, जिससे कि हायर वैल्यूएशन पर इन्वेस्टमेंट हो। अब जैसे शेयर के प्राइस जब ऊपर जा रहे थे तो कोई भी इंसान किसी भी भाव में पैसे लगाने को रेडी था, बट भाव गिरने पर इन्वेस्टर कभी भी उस भाव पे पैसे नहीं लगाता है, तो उसी को कहते हैं मोल भाव। तो ये मोल भाव चालू है। यहाँ पर गौतम अदानी ग्रुप चाहता है कि अदानी इंटरप्राइजेस या अन्य कंपनी में इंटरनेशनल होल्डिंग कॉरपोरेशन इन्वेस्ट करे। अब यहाँ पर सूत्रों से खबर है कि gautam adani ग्रुप के शीर्ष अधिकारी यानी अपर लेवल के अधिकारी अबू धाबी जाकर इंटरनेशनल होल्डिंग कॉरपोरेशन और अन्य इन्वेस्टर से बातचीत करके इन्वेस्टर को आकर्षित कर रहे हैं कि भैया सब सही है, हम सब सही कर रहे हैं, आप आओ पैसा लगाओ, इस तरह की कहानी है। कितना पैसा इन्वेस्ट किया जाना है यह फाइनल नहीं है, लेकिन संकेत ये हैं कि 1.5 बिलियन डॉलर के इन्वेस्टमेंट पर बातचीत चल रही है। इस जो इन्वेस्टमेंट है उसको कॉन्फिडेंस कैपिटल कहा जा रहा है, लेकिन सफलता अभी तक मिली नहीं है। यहाँ पर सूत्रों का ये भी कहना है कि ये जो बातचीत है इन्वेस्टमेंट की प्राइमरी लेवल पर है, अभी बात अनदर लेवल पे नहीं पहुंची है, शुरुआती है। तो कब तक इन्वेस्ट होगा कहना मुश्किल है, लेकिन भैया माना जा रहा है कि बहुत जल्दी पैसा लग सकता है और मुझे लगता है कि ये बहुत जल्दी पैसा लगना ज़रूरी है, क्योंकि ये अगर पैसा लगेगा तो एक कॉन्फिडेंस आएगा और वो कॉन्फिडेंस आएगा, इसीलिए कॉन्फिडेंस कैपिटल इसको कहा जा रहा है, क्योंकि विश्वास मार्केट में उसी से आएगा। तो लेट्स सी पैसा आता है या नहीं आता है, ये तो वक्त बताएगा। उसके साथ अगर आप डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट अगर हमारे साथ ओपन करते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ओपन करके google form भर दीजिएगा, तो हम आपको एक स्पेशल Telegram में ऐड कर देंगे अनलिमिटेड बेनिफिट के लिए, और अनलिमिटेड बेनिफिट आपको बिल्कुल मिलेंगे। अब हम बात करते हैं itc share के एक बिग न्यूज़ की। आपको पता है कि सरकार के पास आईटीसी के 94.45 करोड़ शेयर हैं, जिसकी 7.86% की हिस्सेदारी है। ये हिस्सेदारी जो है यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया के स्पेसिफाइड अंडरटेकिंग के जरिए है, ठीक है। तो अब इसमें एक चीज़ और जान लीजिए कि दिसंबर 2022 क्वार्टर के शेयर होल्डिंग के मुताबिक एलआईसी की 15.3% और जो घरेलू Mutual fund है उनकी 9.66% की हिस्सेदारी है। तो कुछ दिन पहले खबर आई थी कि सरकार हिस्सेदारी बेचना चाहती है क्योंकि उसको अपने डिसइन्वेस्टमेंट का टारगेट कंप्लीट करना है। तो ये जो खबर मार्केट में चल रही थी जिसके कारण आईटीसी का शेयर भी गिरा था, बट आज जब खबर आई आईटीसी के बारे में तो वहां पर ऑफिशियल खबर आई कि सरकार की कोई भी हिस्सेदारी बेचने की आ, मतलब मंशा नहीं है, वो कुछ हिस्सेदारी नहीं बेच रहा, ये पूरी तरीके से गलत है। तो ये चीज़ होने के बाद <coughs> आपने आईटीसी में तेज़ी देखी। तो ये वो कहानी है जहां पर आप आज आईटीसी में तेज़ी देखें और सरकार का कोई दिल नहीं है भैया कि हम बेचें। चलते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी पर। आप सबको अगर याद हो तो हमने कहा था भैया ये जो लो है बहुत इंपॉर्टेंट है और फाइनली आप देख रहे हो सत्रह हज़ार चार सौ अट्ठाईस और तीन सौ अट्ठाईस का सपोर्ट लेते हुए हौले हौले निफ्टी भले ही ऊपर जा रही है, जो आपके सामने मोटा मोटा 500 पॉइंट का गेन के प्रूफ को दिखा रही है। आई होप कि आप पोजिशनली इस तरीके से पोजीशन लेके बैठे हो और मुनाफा कमा रहे हो, क्योंकि याद रखना कि ये लो बहुत धुआंधार है। वहाँ पर अगर हम इसमें नेक्स्ट लेवल के अपर साइड मूव की बात करें तो हमें ये लगता है कि 17,970 के ऊपर अगर निकलता है तो आप इसमें अच्छी तेज़ी देख सकते हो, यानी 970 इसका मेक और ब्रेक का लेवल है।
वहीं पर बैंक निफ्टी देखो तो बैंक निफ्टी लगातार अटकी पड़ी है 41,850 के पास का, तो 41,850 इसका मेक और ब्रेक का लेवल है। वहाँ पर आईटीसी के बारे में अगर हम बात करते हैं तो आईटीसी में एक ब्रेकआउट हुआ था, उसके बाद इसको रिट्रेस किया, इसको टच किया, फिर तेजी हुई। तो ये एक डबल टॉप की तरह है जहाँ पर 389 के ऊपर अगर निकलता है तो इसमें तेजी होगी। तो 389 इसका एक रियल मेक और ब्रेक है। वहीं पर एक और चार्ट आपके सामने है जहां पर रिलायंस को हम लगातार कह रहे थे भैया ये जो लो है इसको संभाल के रखना, अगर ये रहेगा तो आपको पैसा देगा। और फाइनली 2290 2310 के लो को नहीं तोड़ते हुए 2381 तक आ चुका है। तो यानी अब 2390 इसका मेक और ब्रेक का लेवल है, यानी 2390 के ऊपर में चलता है तो आपको एक अच्छी मूव दे सकता है और वरना अटकता रहेगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, प्यार दीजिए और अगर आप अपना पोर्टफोलियो रिव्यू कराना चाहते हैं तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कर लीजिए। पोर्टफोलियो रिव्यू के दौरान आपने क्या शेयर खरीदे हैं, क्या नहीं खरीदे हैं या क्या खरीदना चाहते हैं जिससे एक अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं, वो सब हम आपको गाइड करते हैं और उसमें आपको मेरे से बात करने का मौका भी मिलता है। तो आप अगर चाहते हैं पोर्टफोलियो रिव्यू कराना तो उसकी एक स्मॉल फ़ी देकर आप पोर्टफोलियो रिव्यू करा सकते हैं। Thank you so much.